नमस्कार दोस्तों, हम बात करेंगे तांत्रिक पक्षी उल्लू के बारे में। मित्रों, उल्लू एक रहस्यमयी चमत्कारी पक्षी है। दोस्तों, उल्लू के द्वारा कई तांत्रिक क्रियाएं की जाती हैं और अभी से नहीं, सदियों से की जा रही हैं और आगे भी की जाएंगी। मित्रों, उल्लू एक तरह का दिव्य चमत्कारी पक्षी है। इसके द्वारा हम सम्मोहित शक्ति तथा उच्चाटनकरण और तो और दोस्तों इससे बहुत सारी अलौकिक शक्तियां प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, उल्लू को धन का रखवाली करने वाला एक तरह से गण माना जाता है। मित्रों, उल्लू को माँ लक्ष्मी का वाहन माना जाता है। बहुत सारे भाई बंधु हैं जो दोस्तों उल्लू को बहुत ही ज़्यादा अशुभ मानते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैंने अधिकतर देखा है जो लोग उल्लू के बारे में गलत राय रखते हैं, उनको मैं बता देना चाहता हूँ कि जो उल्लू पक्षी होता है बहुत ही दिव्य एवं अद्भुत होता है। मित्रों, यह पक्षी जो होता है, यह पक्षी कोई भी अशुभ कार्य नहीं करता है और ना ही यह पक्षी अशुभ होता है। यह पक्षी पवित्र पक्षी होता है, बहुत ही सुंदर और प्यारा पक्षी होता है और इसके अंदर दैवीय गुण होते हैं जो कि इस पक्षी को सभी पक्षियों से अलग बनाता है। इस पक्षी के बारे में तांत्रिक ग्रंथों में विस्तार पूर्वक कई चमत्कारिक बातें लिखी हैं, कई चमत्कारिक तांत्रिक क्रियाएं लिखी हैं, जो कि मैं आपको समय समय पर बताता रहूंगा। दोस्तों, साथ ही साथ हम उल्लू पक्षी के माध्यम से अदृश्य होने की शक्ति भी प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, उल्लू पक्षी ऐसा रहस्यमय पक्षी है जिसकी सहायता से आप अदृश्य होने की शक्ति भी प्राप्त कर सकते हो। कैसे और आपको क्या करना होगा और इस क्रिया को करते वक्त किन बातों की सावधानी रखनी पड़ेगी, सारी बातें मैं आज मैं बताने वाला हूं। तो आप सभी से अनुरोध है मित्रों, ऐसी वीडियो पाने के लिए मेरी वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी जरूर दबा लें ऐसी ही वीडियो पाने के लिए, क्योंकि दोस्तों हम अपनी चैनल के माध्यम से तांत्रिक पक्षियों के बारे में, तांत्रिक साधनाओं के बारे में, तांत्रिक जड़ी बूटियों के बारे में तथा आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के बारे में तथा कई हैरत अंगेज जानकारी लेकर के आते हैं जो आपके ज्ञान में वृद्धि करता है। साथ ही साथ दोस्तों, हमारे ऐसे कई साधक हैं जिन्होंने कई साधना करके लाभ लिया है। आप चाहें तो आप भी इन साधनाओं का लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों चलिए हम शुरू करते हैं। मित्रों, आज मैं जो जानकारी देने वाला हूं वो बहुत रहस्यमयी जानकारी है, बहुत ही अद्भुत है। मित्रों, आप उल्लू पक्षी के द्वारा अदृश्य होने की शक्ति पा सकते हैं, लेकिन दोस्तों सावधान, यह जो मैं उपाय बता रहा हूं, जो मैं आपको यह तंत्र क्रिया बता रहा हूं, इसमें आपको थोड़ी सावधानी रखनी पड़ेगी। अगर आप सावधानी नहीं रखेंगे तो आपको लेने के देने पड़ सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, जो मैं जानकारी दे रहा हूं, अगर इस जानकारी का कोई प्रयोग करता है, अगर उसे कोई लाभ या हानि होता है तो उसका जिम्मेदार वह स्वयं होगा।
मैं कतई नहीं होऊंगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको वह उपाय बताता हूं कि वह कौन सा उपाय है। मित्रों, आपको जो है सर्वप्रथम उल्लू, जी हाँ दोस्तों, सर्वप्रथम आपको उल्लू खोजना है। जहां पर उल्लू रहता है उसके बीट को इकट्ठा करना है, यानी कि दोस्तों जो उल्लू की टट्टी होती है ना, उल्लू की टट्टी को इकट्ठा करना है। और उल्लू की टट्टी को कम से कम आपको जो है चार से पांच चम्मच की मात्रा में इकट्ठा करना है। और इसके पश्चात आपको अरंडी का तेल, अरंडी का तेल आता है, और दोस्तों आपको समान मात्रा में, यानी कि समभाग मात्रा में जितना आप उल्लू की टट्टी लेंगे यानी उल्लू की बीट लेंगे, उतना ही आपको जो है अरंडी का तेल लेना पड़ेगा सम भाग में, यानी कि समान मात्रा में। इन दोनों को मिलाना है। मिलाने के पश्चात दोस्तों ध्यान रखें, इसको हाथ से ना मिलाएं, इसको किसी लकड़ी की सहायता से मिलाएं। और जब आप इन दोनों पदार्थों को मिला लेंगे, मिलाने के पश्चात अगर आप किसी भी व्यक्ति के ऊपर अगर डाल देंगे तो वह व्यक्ति अदृश्य हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यह जो आपको उपाय बता रहा हूं मैं मित्र, मित्रों, यह जो है तंत्र सार के अनुसार बता रहा हूं। इसका कई तांत्रिक प्रयोग करते हैं, लेकिन दोस्तों ध्यान रखें कि अगर आप एक बार अदृश्य हो गए तो शायद ही वापस आ पाएं, और या फिर आप कुछ दिनों के बाद वापस आ पाएं, क्योंकि दोस्तों इसमें अदृश्य होने का उपाय था, लेकिन कैसे दोबारा से हम किसी को दिखें इसका उपाय नहीं है। क्योंकि दोस्तों जो यह ग्रंथ है, तांत्रिक ग्रंथ है, यह बहुत प्राचीन है, इसके जो कुछ पेज हैं वो खो चुके हैं। तो दोस्तों यह जो मैंने आपको जानकारी दी है, ये केवल और केवल जो है आपके ज्ञान में वृद्धि करने के लिए जानकारी दी है। तो दोस्तों आप में से कोई भी व्यक्ति अगर इसका प्रयोग करता है तो पहले सोच समझ ले तभी इसका प्रयोग करे, क्योंकि दोस्तों यह बहुत ही अद्भुत, चमत्कारी और खतरनाक उपाय है अदृश्य होने के लिए। दोस्तों अदृश्य होना कोई बड़ी बात नहीं है। दोस्तों प्राचीन काल में दैत्य, दानव और देव आसानी से जो है अदृश्य हो जाया करते थे। दोस्तों अदृश्य हम जो है मंत्रों के द्वारा हो सकते हैं, औषधियों के द्वारा हो सकते हैं, और तो और दोस्तों कुछ रासायनिक जो तत्व होते हैं, जो रासायनिक क्रियाएं होती हैं, उनके द्वारा भी हम अदृश्य हो सकते हैं। ठीक है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों हमारे प्रकृति में ऐसे कई पदार्थ हैं जिनके मिश्रण से हम दिव्य रसायन बना करके आसानी से अदृश्य हो सकते हैं। दोस्तों क्या होता है, जब हम उल्लू की जो बीट होती है, जब हम उसको समान मात्रा में आवश्यकता अनुसार लेकर के जो है और आप उसी मात्रा में अरंडी का तेल लेकर के दोनों को मिलाते हैं तो वह एक विशेष प्रकार का रसायन बन जाता है। और उसको अगर किसी के शरीर पर लगा दिया जाए दो तीन बूंदा, तो दोस्तों वह व्यक्ति अदृश्य हो जाता है।
लेकिन दोस्तों, यह जो उपाय है थोड़ा रिस्की उपाय है, क्योंकि दोस्तों अगर किसी ने यह उपाय कर लिया तो वह गायब हो गया, तो पता नहीं वो आ पाए या ना आ पाए। लेकिन अगर कोई व्यक्ति जो है रिस्क लेना चाहता है, अगर उसके आगे पीछे कोई नहीं है, अगर उसने ठान लिया है कि उसको तंत्र साधना में आगे बढ़ना है, तो दोस्तों वो लोग कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों इसका जो असर है मेरे हिसाब से लगभग लगभग कुछ दिनों के बाद ही खत्म होगा मेरे अंदाजे से। लेकिन जो मैं आपको यह उपाय बता रहा हूं, यह जो है पदार्थ विद्या है। यह जो मैं आपको उपाय बता रहा हूं यह पदार्थ विद्या है बिना किसी तंत्र मंत्र के। दोस्तों यह यह एक रासायनिक क्रिया है जिसकी सहायता से मनुष्य आसानी से अदृश्य हो सकता है। दोस्तों उल्लू पक्षी से आप आसानी से अदृश्य होने की शक्ति पा सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको पहले बता रहा हूं, आप अगर इस प्रयोग को करते हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि इसका जो जो आप घोल बनाएंगे, जो पेस्ट बनाएंगे, तो दोस्तों ध्यान रखें कि जो है लकड़ी की सहायता से बनाएं, इसमें हाथ का प्रयोग ना करें। और हाथ में जो है ध्यान रखें कि आपको यह रसायन ना लगने पाए। और दोस्तों जब आपको इसका प्रयोग करना है तो जो है किसी पर भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें अगर आपने इसका प्रयोग किया, अदृश्य होने के बाद आप वापस कितने दिन बाद आते हैं या दिखते हैं इसका कहना मुश्किल है। लेकिन इससे दोस्तों यह बात सत्य है कि आप इस क्रिया से अदृश्य हो सकते हो। लेकिन ध्यान रखें उल्लू की बीट वही काम करेगी जो बड़ा हुआ उल्लू होता है, जो बड़े साइज का उल्लू होता है उसकी बीट चाहिए, और अरंडी का तेल तो आसानी से मिल जाएगा। लेकिन ध्यान रखें दोनों ही चीज़ शुद्ध हों तभी आप इस पदार्थ विद्या से अदृश्य होने की शक्ति प्राप्त कर सकते हैं। यह पदार्थ विद्या अपने आप में अद्भुत है। मित्रों इसके विषय में तांत्रिक ग्रंथों में जो है विस्तार पूर्वक बताया गया है, और आगे भी हम उल्लू से जुड़ी कई रहस्यमयी चमत्कारी बातें बताएंगे जो कि आपको अपने दांतों तले उंगली दबाने के लिए मजबूर कर देगा। जी हाँ दोस्तों, तंत्र सार में उल्लू के बारे में बहुत सारी विद्याओं के बारे में और इससे जुड़ी कई रहस्यमयी टिप्पणियां की गई हैं जो कि हम समय समय पर इन सभी बातों को बताते रहेंगे। दोस्तों यह वीडियो केवल और केवल आपको प्राचीन ज्ञान से जो है सामना करवाना था, इसलिए हमने यह जानकारी दी है। इस वीडियो का उद्देश्य है केवल और केवल आपको जानकारी देना। अगर आप इसका प्रयोग करते हैं आपको लाभ या हानि होता है, यह आपके ऊपर है। आपने वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। दोस्तों अगर आपके कोई भी सवाल हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, हम उनके जवाब ज़रूर देंगे और सभी दर्शकों के हम जवाब देते हैं। एक बात और दोस्तों, जो भी मैंने उपाय बताया है वह उपाय बहुत ही अद्भुत है और बड़े ही सोच समझ के करना, अन्यथा नहीं करना। एक बात और दोस्तों मैं बताना चाहता हूं कि वीडियो पार्ट टू भी आएगा, उसको ज़रूर देखना। जी हाँ दोस्तों, उसमें हम सभी के समस्याओं का समाधान बताएंगे और आपके जो भी कमेंट होंगे उन कमेंटों का भी रिप्लाई देंगे। दोस्तों जो मैंने आपको क्रिया बताई है, जो जानकारी दी है, आशा करता हूं कि आपके ज्ञान में वृद्धि करेगी। लेकिन दोस्तों, जैसा मैंने कहा कि आप जो है इस क्रिया को बड़े ही सोच समझ के करें, नहीं तो इसका प्रयोग ना करें। बहुत ही अद्भुत विद्या है। धन्यवाद।